Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम फुल रिव्यू करने वाले हैं iOS 17.2 के इस नए अपडेट का iPhone 15 Pro के ऊपर। अगर आप सभी भी यूज़ करें iPhone 15 Pro तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। सो, बिना किसी देरी से स्टार्ट करते हैं गाइस आज की इस वीडियो को। सो, चलिए सबसे पहले आप इस अपडेट का साइज़ जो मेरे को रिसीव हुआ था iPhone 15 Pro के ऊपर 1.3 जी बी मेरे को रिसीव हुआ था। मैंने इसे अपडेट किया था 17.1.2 के पुराने अपडेट से। तो यहाँ पर बात करते हैं इस अपडेट में बैटरी हेल्थ जो है वो कैसे काम कर रही है और बैटरी साइकिल काउंट्स कैसे इंक्रीज़ हो रहे हैं। सबसे पहले इसकी बैटरी हेल्थ चेकआउट कर सकते हो, 100% इसकी बैटरी हेल्थ है। और यहाँ पर जो बैटरी बैकअप निकल कर आया है iPhone 15 Pro में वो काफ़ी बढ़िया है इस नए अपडेट में। तो बिना किसी प्रॉब्लम के आप बैटरी को लेकर आप इस अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हो अपने iPhone 15 Pro के ऊपर। और बात करें अगली जो है वाईफाई कनेक्शन की और ब्लूटूथ और सेलुलर डेटा की, वो यहाँ पर काफ़ी करेक्टली यहाँ पर काम कर रहे हैं। कोई भी मेरे को अभी तक इशू देखने को नहीं मिला है। और साथ में बात करें आईफोन की स्टोरेज के बारे में, आईफोन की स्टोरेज में आपको कोई भी सिस्टम बग देखने को नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका आईफोन का सिस्टम डेटा 7.7 जी बी है, जो कि मिनिमलिस्टिक सा है और हर एक आईफोन में इतना ही सिस्टम डेटा होना चाहिए। इसके ऊपर अगर होता है तो उसमें आपको स्टोरेज बग देखने को मिलने वाला है उन डिवाइसेस में जिनमें उनका सिस्टम डेटा काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। अब बात करते हैं newfeatures के बारे में, जो कि आपको 17.2 के नए अपडेट में iPhone 15 Pro के ऊपर देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले एक न्यू एप्लीकेशन एप्पल ने लॉन्च करी है इस नए अपडेट में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह है जर्नल की एप्लीकेशन। सबसे पहले आपको इस ऐप को ओपन करना है। तो ये है इसका इंटरफेस। आप इस एप्लीकेशन को अपने फेस आईडी से भी लॉक लगा सकते हो, तो वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको रिकमेंड करती है ये एप्लीकेशन कि highlights from a photo memories, आप इनको ऐड कर सकते हो अपने इस एंट्री के रूप में, मोमेंट के रूप में आप इसे राइट कर सकते हो। यहाँ पर आपको न्यू एंट्री के ऊपर टैप करना है। जिस दिन आपने इस एंट्री को क्रिएट करना है उसी दिन आपको यहाँ पर डेट और यहाँ पर डे भी देखने को मिलने वाला है, किस दिन आप ये एंट्री को क्रिएट कर रहे हो। और साथ में यहाँ पर आपको फ़ोटोज़ और वीडियो शूट करने की भी ऑप्शन देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको कैमरा के बटन पर टैप करना है और डायरेक्टली यहाँ पर आपका जो कैमरा है वो ओपन हो जाता है। पॉइंट फाइव एक्स, वन एक्स और टू एक्स और थ्री एक्स के ऊपर आप अपनी फ़ोटोज़ को शूट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक ऑडियो का भी बटन देखने को मिलता है, जिसके साथ आप इजीली किसी भी रिकॉर्डिंग को रिकॉर्ड कर सकते हो। सिंपली आपको सिंगल टैप करना है और आपकी रिकॉर्डिंग यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। इस तरह से ये जर्नल की एप्लीकेशन काम करती है iPhone 15 Pro में और सभी आईफोन्स में।
सेकेंडली जो चेंज आपको नया देखने को मिलने वाला है वो है आपकी सेटिंग्स में। सेटिंग्स को ओपन करो, एप्पल केयर एंड वारंटी के ऊपर टैप करो तो यहाँ से आप अपने सभी एप्पल डिवाइसेस की वारंटी जो है उनको चेकआउट कर सकते हो। तो इस तरह से आप देख सकते हो लिमिटेड वारंटी अभी पड़ी है iPhone 15 Pro की। अब बात आती है थर्ड नंबर जो फीचर आया है वो है आपके साउंड एंड हैप्टिक्स में। जैसे यहाँ पर साउंड एंड हैप्टिक्स में जाओगे तो यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट अलर्ट्स का एक नया ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर जब आप टैप करते हो तो यहाँ पर आपको हैप्टिक्स का एक बटन देखने को मिलेगा। यहाँ से आप किसी भी रिंगटोन के ऊपर अलग अलग हैप्टिक्स को सेटअप कर सकते हो। जैसे कि अगर आपके पास तीन चार सोशल मीडिया एप्लीकेशंस हैं उसके ऊपर different different kinds of haptics आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको रिंगटोन, टेक्स्ट और न्यू ईमेल वॉइस का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर आप इजीली किसी भी डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन के ऊपर ये हैप्टिक्स जो हैं वो इनेबल कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशंस के ऊपर। तो ये जो फीचर्स हैं काफ़ी ज़्यादा गेम चेंजिंग फीचर्स एप्पल ने ऐड करे हैं 17.2 के इस नए लेटेस्ट अपडेट में। बात करते हैं फोर्थ नंबर फीचर के बारे में, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलता है एक्शन बटन में। एक्शन बटन के ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पर स्वैप करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एक नया ट्रांसलेट का ऑप्शन। जैसे कि यहाँ पर मैं ट्रांसलेट को ऑन करता हूँ अपने एक्शन बटन पे, तो मैंने यहाँ पर सिंपली होल्ड करके रखना है अपने एक्शन बटन को। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ये जो बटन है ऑटोमेटिकली इस फीचर को इनेबल कर देता है, जो कि ट्रांसलेट करेगा आपकी इंग्लिश को स्पेनिश लैंग्वेज में किसी और लैंग्वेज में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारी की सारी,
Hola botón. ¿Cómo hacerlo?
तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारी की सारी जो लैंग्वेज मैंने अभी बोली है वो सारी की सारी स्पेनिश में इसने कन्वर्ट कर दी है। और आप यहाँ पर अपनी मर्ज़ी से कोई भी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, कस्टमाइज लैंग्वेज जैसे कि इंग्लिश की ओर से किसी और कंट्री की लैंग्वेज, जैसे कि अगर आपको अरबिक लैंग्वेज ऐड करनी है तो वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फीचर्स एप्पल ने यहाँ पर ऐड ऑन कर दिए हैं iPhone 15 Pro सीरीज़ के लिए। और साथ में यहाँ पर एक स्पेशलाइज वीडियोस का एक नया ऑप्शन ऐड ऑन करा गया है। तो यहाँ पर आपको कैमरा के ऑप्शन को ऑन करना है और यहाँ पर आपको एक नया वीडियो मोड में एक नया स्पेशलाइज वीडियो मोड देखने को मिलने वाला है, जो कि आपको सेटिंग्स में से इनेबल करना पड़ेगा। वो जो मोड है उसको आप ऑन करके वन एटी पी थर्टी फ्रेम्स तक की वीडियोस को शूट कर सकते हो, वो भी एप्पल विजन प्रो के लिए। जो एप्पल विजन प्रो है अभी तक तो एप्पल ने उसे रिलीज़ नहीं किया है, नेक्स्ट ईयर आपको वो देखने को मिलने वाला है ऑफिशियली मार्च के मंथ में शायद एप्पल उसे रिलीज़ कर सकता है। और आप उसके लिए अपनी खुद की वीडियोस लैंडस्केप मोड में रिकॉर्ड कर सकते हो, वो भी आपको स्पेशलाइज वीडियो मोड को यूज़ करने के बाद। तो ये कुछ नए फीचर्स आपको यहाँ पर कैमरा से रिलेटेड देखने को मिलते हैं। और साथ में अगर आप आई मैसेज की एप्लीकेशन को यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नए फीचर्स एप्पल ने ऐड ऑन कर दिए हैं। जैसे कि अब आप यहाँ पर प्लस के बटन पर टैप करोगे तो स्टिकर्स के ऑप्शन के ऊपर टैप करो और यहाँ से आप किसी भी स्टिकर को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो अपने किसी भी मैसेज के ऊपर। जैसे कि मैंने इस मैसेज के ऊपर इन दोनों स्टिकर्स को यूज़ कर रखा है। बस आपको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना है और ड्रैग एंड ड्रॉप करो, आपका ये जो स्टिकर है यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद अगर आप मीमोजिस को काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हो तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया अपडेट आया है। यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करना है और यहाँ पर आपको एडिट के बटन के ऊपर टैप करना है। यहाँ पर आपको बॉडी शेप में फोर न्यू ऑप्शंस देखने को मिलने वाली हैं, आर्म्स, शोल्डर और चेस्ट और वेस्ट के रिलेटेड। आप यहाँ से अपने बॉडी के हिसाब से कोई भी कस्टमाइजेशन कर सकते हो अपने मीमोजी की। इस तरह से काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर्स एप्पल ने ऐड ऑन करे गए हैं इस नए फीचर में। और साथ में यहाँ पर कॉन्टैक्ट की वेरिफिकेशन को भी ऐड ऑन करा गया है आई मैसेज की एप्लीकेशन के लिए। बस यहाँ पर आपको टाइप करना है कॉन्टैक्ट की वेरिफिकेशन, तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा ये फीचर। आप इसको ऑन करके यूज़ कर सकते हो। और साथ में कुछ नए लेटेस्ट फीचर्स भी एप्पल ने लॉन्च करे हैं इस नए अपडेट में, जो कि करंटली मैं अपने iPhone 15 के ऊपर यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको तीन नए वेदर के विजिट्स देखने को मिलेंगे और साथ में एक नया क्लॉक का विजिट भी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। तो ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है 17.2 के नए अपडेट का iPhone 15 Pro के ऊपर, वो काफ़ी बढ़िया चल रहा है और नेटवर्क्स कनेक्टिविटी और हीटिंग इशू मेरे को अभी तक कोई भी देखने को नहीं मिला है। बहुत ही बढ़िया चल रही है बैटरी बैकअप। और बात करते हैं iPhone 15 के बैटरी साइकिल्स कितने कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर बैटरी साइकिल्स को चेकआउट करने के लिए अबाउट में चलो और स्वाइप अप करो, यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो कि कितने साइकिल्स आपके iPhone 15 ने कंप्लीट कर लिए हैं। तो ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है iPhone 15 का काफ़ी बढ़िया चल रहा है। इस नए अपडेट में आप सभी बिना किसी प्रॉब्लम के इस अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हो अपने iPhone 15 और 15 Pro और 15 Pro Max सीरीज़ के ऊपर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.